अब लोग कहते हैं मशरूम की खेती में फ़ायदा नहीं। भाई मैं आपको बता दूं, गुच्छी मशरूम ऐसा है जो तीस हज़ार प्रति किलो के हिसाब से बिकता है। आपके मार्केट में आप पता कर लोगे या फिर ऑनलाइन पे चेक कर लेना, गुच्छी मशरूम ऐसा है जो कि तीस हज़ार प्रति किलो के हिसाब से बिकता है। फिर आप बताओ कि मशरूम की खेती में फ़ायदा कैसे नहीं है? यदि फ़ायदा नहीं तो फिर इतना महंगा क्यों बिक रहा है? मैं आपको विशेष तौर पर विशेष जानकारी दूंगा। मशरूम की खेती करने के लिए आप सोच रहे हैं, सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। विशेष तौर पर विशेष जानकारी दूंगा, मशरूम कैसे तैयार करना है, बीज कहाँ से प्राप्त करना है, बीज का बिजाई कैसे करना है, कंपोस्ट कैसे तैयार करना है, गवर्नमेंट से सब्सिडी कैसे प्राप्त कर सकते हैं, सेल कैसे कर सकते हैं, कितना प्रॉफिट है, कितना नुकसान है, फार्म कैसे तैयार कर सकते हैं, मशरूम की खेती करने के लिए कितना खर्च आता है, मशरूम उगाने की क्या क्या आखिर प्रक्रिया होती है, मशरूम का बीज आखिर कहाँ से हम प्राप्त कर सकते हैं, भारत में हम अपने मशरूम फार्म को कैसे तैयार कर सकते हैं, इसमें साथ ही कितना खर्च आएगा। साथ ही बात करेंगे बिजनेस के लिहाज से सबसे अच्छा मशरूम कौन है जिसको हम खेती करके, जिसका हम बिजनेस करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। तो खास करके हम पाँच छः पॉइंट पर बात करेंगे। यानी पहला पॉइंट, मशरूम का बीज कहाँ मिलेगा, साथ ही बीज से मशरूम उगाने की प्रक्रिया आखिर क्या-क्या होती है, मशरूम तैयार करने के लिए आखिर किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होती है, अपना मशरूम फार्म कैसे तैयार करें, साथ ही इसमें कितना खर्च लगेगा यानी कितना खर्च आएगा, साथ ही मशरूम फार्म बनाने के लिए हम गवर्नमेंट से सब्सिडी कैसे प्राप्त कर सकते हैं, विशेष तौर से बात करेंगे, इसलिए इस वीडियो पर कृपया करके बने रहिए। साथ ही मशरूम की खेती करके यानी बिजनेस करके कितना प्रॉफिट है, साथ ही कितना लॉस है, इस पर भी हम बात करेंगे। तैयार मशरूम को हम सेल कैसे कर सकते हैं। अब हमने सोच लिया है कि बिजनेस करना है यानी मशरूम का खेती करना है, लेकिन हमें प्राप्त जानकारी नहीं है कि किस तरह से प्रशिक्षण है, तो उसके प्रशिक्षण के बारे में बात कर सकते हैं, कहाँ से आप प्रशिक्षण ले सकते हैं मशरूम की खेती करने के लिए, टेक्निकल खेती करने के लिए, मशरूम उगाने के लिए, बीज से मशरूम तैयार करने की क्या प्रक्रिया होती है, उसका प्रशिक्षण आप कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए विशेष जानकारी इस वीडियो में आपको दिया जाएगा, इसलिए इस वीडियो पर बने रहे साथियों। विशेष तौर से इस पॉइंट को हम एक्सप्लेन करेंगे इस वीडियो में, इसलिए इस वीडियो पर बने रहे। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका अपना यूट्यूब चैनल देहाती ब्लॉग पर। यदि पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया तो आप जानते होंगे शायद हम अपने यूट्यूब चैनल पर प्रत्येक दिन कुछ ना कुछ फार्मिंग टूल्स और बिजनेस आइडियाज वीडियोस बनाते रहते हैं, इसलिए हमारे चैनल पर विजिट कीजिए और बहुत तरह की वीडियो लास्ट में पोस्ट कर दिया गया, उसे भी आप जाकर वॉच कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो पर सबसे पहले बने रहिए साथी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Now start this video and explain full detail, so I request please keep watching this video. तो साथियों सबसे पहले हम बात करेंगे कि मशरूम का बीज आखिर कहाँ मिलेगा और साथ ही मशरूम का बीज से मशरूम कैसे तैयार किया जाता है, विशेष तौर पर विशेष जानकारी मिलेंगी, इसलिए इस पॉइंट पर हम सबसे पहले बात करते हैं। तो मशरूम का बीज आप जैसे कृषि विज्ञान केंद्र से प्राप्त कर सकते हैं, कृषि महाविद्यालय से प्राप्त कर सकते हैं, किसी निजी संस्थान से भी प्राप्त कर सकते हैं, या फिर किसी किसान भाई से भी आप प्राप्त कर सकते हैं जो कि पहले से मशरूम की खेती करते हुए आ रहे हैं। साथ ही आप ऑनलाइन वेबसाइट से भी प्राप्त कर सकते हैं। साथियों बात करेंगे बिजनेस के लिहाजा से कौन सा अच्छा मशरूम जिसकी हम खेती करते हैं तो अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। उसके लिहाजे से हम तीन मशरूम को चयन किया, इस तीन मशरूम का यदि खेती करते हैं या फिर बिजनेस करते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट ले सकते हैं। ब्लू ऑयस्टर मशरूम दूसरे नंबर पर आता है, मिल्की मशरूम और तीसरे नंबर पर है बटन मशरूम। ये तीन मशरूम ऐसा है जिससे यदि खेती की प्रक्रिया में लेते हैं, बिजनेस की प्रक्रिया में, तो बहुत अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। ये तीनों जो मशरूम जो है बहुत अच्छा खासा बिजनेस के लिहाज से बहुत अच्छा माना जाता है। इसका उत्पादन क्षमता भी बहुत ज़्यादा है और स्टोर करने की क्षमता भी बहुत ज़्यादा है और अच्छा गुणवत्ते वाले भी है। सबसे पहले बात करते हैं साथियों पहले नंबर पॉइंट की, यानी ब्लू ऑयस्टर मशरूम की। तो यह मशरूम प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा और फाइबर का अच्छा स्रोत है। यह हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ और कोलेस्ट्रॉल जैसे बीमारियों में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। बात करते हैं मिल्की मशरूम की, तो यह बटन मशरूम की तरह ही दिखता है, लेकिन दूसरे मशरूम से ज़्यादा टिकाऊ होता है। यह विटामिन डी का अच्छा स्रोत है। बात करते हैं तीसरे नंबर और वह है बटन मशरूम। यह शीतकालीन मशरूम है। इसकी खेती मैदानी इलाकों में या फिर सर्दियों में की जाती है। तो साथियों, हमने तीन मशरूम के बारे में, वैरायटी के बारे में बताया, जिसका बिजनेस के लिहाज से देखा जाए तो अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर पॉइंट उठता है कि बीज का बिजाई कैसे करें, यानी प्रत्यारोपण कैसे करें, यानी बीज से मशरूम कैसे तैयार करें। तो बीज से मशरूम तैयार करने के लिए कुछ सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि कंपोस्ट खाद की ज़रूरत होगी। कंपोस्ट बनाने के लिए आपको भूसा या धान की पराली का भी उपयोग कर सकते हैं, साथ ही सरसों का भूसा भी उपयोग में ला सकते हैं, मुर्गी का बीट भी इस्तेमाल में आप ला सकते हैं। ध्यान रहे साथियों, आपको कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट का भी उपयोग करना होगा। ये सामग्री लेने के बाद सबसे बड़ी पॉइंट उठती है कि आपको कंपोस्ट तैयार करना होता है। तो कंपोस्ट कैसे तैयार करने है उसके बारे में बात करते हैं। तो कंपोस्ट बनाने के लिए आपको भूसे को पक्के फर्श पर फैला देना होगा। इसमें दो तीन दिनों तक लगातार पानी डालना होगा। इस प्रक्रिया को आप किसी बड़े टब या फिर टंकी में भी कर सकते हैं, क्योंकि भूसे में नमी होगा तभी मशरूम के बीज का अंकुरण होगा। ध्यान रहे साथियों, ज़्यादा भूसे में नमी ना हो और ना ही कम हो, नहीं तो बीज का अंकुरण होने के बजाय बीज सड़ जाएगा। अब इतना करने के बाद नेक्स्ट स्टेप उठता है बीज का बिजाई, यानी बीज का प्रत्यारोपण हम कैसे करें। तो बीज का बिजाई करने से पूर्व आपको साथियों ध्यान देना है कि बीज ज़्यादा दिन पुराना ना हो। यदि ज़्यादा दिन पुराना होता है बीज तो बीज का अंकुरण नहीं होगा। यदि आप 100 केजी कंपोस्ट लेते हैं तो उसके लिए 2 केजी बीज पर्याप्त है, यानी 100 केजी कंपोस्ट में 2 केजी बीज पर्याप्त है, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। ये चीज़ आप अपने क्वांटिटी और क्वालिटी के हिसाब से बढ़ा या घटा भी सकते हैं। यदि आप परत बना के बिजाई करते हैं तो आप एक लेयर के ऊपर आप बीज का बिजाई कर सकते हैं और उसके बाद एक लेयर आपको कंपोस्ट डाल देना है। यदि आप पॉली बैग यानी पन्नी की थैली में बिजाई करते हैं तो पहले अच्छी तरह से बीज और कंपोस्ट को मिला लें और एक बैग में पैक कर सकते हैं। साथ ही समय समय पर सादे पानी से स्प्रे करते रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और कुछ ही दिनों में बीज एकदम से अंकुरण हो जाएगा और बीज से मशरूम तैयार हो जाएगा। अच्छी गुणवत्ता वाले बीज का अंकुरण बहुत तेज़ी से होता है और बीज का हार्वेस्टिंग का टाइम कम से कम 30, 40 या फिर 50 दिनों तक की होती है। यानी कुछ क्वालिटी ऐसे हैं, कुछ बीज ऐसे हैं जो 30 से 40 दिनों में आपको हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाते हैं और कुछ मशरूम की क्वालिटी ऐसे हैं जो 40 से 50 दिनों में तैयार हो जाते हैं। ध्यान रहे साथियों, मशरूम की खेती डार्कनेस एरिया या फिर कोल्ड प्लेस पर ही की जा सकती है, यह ओपन फील्ड में नहीं की जा सकती है। लेकिन ये चीज़ आपके वातावरण पर डिपेंड करता है, आप किस वातावरण में रह रहे हैं। यदि ठंडे प्लेस में रहें तो आप खुले प्लेस में भी इसकी खेती कर सकते हैं। यदि गर्म क्षेत्र में आप रह रहे हैं तो गर्म क्षेत्र में इसे खुले में करना पॉसिबल नहीं है। इसके लिए डार्कनेस एरिया और कोल्डनेस एरिया होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। साथियों, इतना होने के बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, और वह है मशरूम फार्म अपना खुद का कैसे हम तैयार करें, साथ ही फार्म को बनाने में कितना खर्च आता है।
तो आप मशरूम फार्म कम बजट में भी बना सकते हैं, यानी आप तीस हज़ार से पचास हज़ार में भी इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं, पर आप अपने आवश्यकता के अनुसार इसे बढ़ा या घटा भी सकते हैं। यदि आप साल भर अपने बिजनेस से प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो आपको टेम्परेचर कंट्रोल रूम बनाना होगा, क्योंकि मशरूम फार्मिंग तीन डिग्री से 25 डिग्री और हाईएस्ट 30 डिग्री टेम्परेचर तक ही की जा सकती है और उससे ज़्यादा नहीं हो सकता है, क्योंकि मशरूम फार्मिंग ओपन एरिया के लिए उपयुक्त नहीं है और ये डिपेंड करता है आपके एरिया पर, आपके वातावरण पे। अब मशरूम फार्म को हम दो लेवल में लेके चलते हैं, यानी पहला लेवल चलेंगे हाई लेवल मशरूम फार्म और दूसरा लेवल जाएगा लो लेवल मशरूम फार्म। यानी दो लेवल के मशरूम फार्म के बारे में बात करेंगे। यदि हाई लेवल मशरूम फार्म बनाते हैं तो कितना खर्च आएगा, साथ ही किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, और साथ ही लो लेवल मशरूम फार्म बनाते हैं तो किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी और साथ ही इसके लिए कितना खर्च आएगा। तो यदि आप हाई लेवल मशरूम फार्म बनाते हैं तो उसके लिए पहली पॉइंट उठेगी टेम्परेचर कंट्रोल रूम आपको बनाना होगा। दूसरी पॉइंट उठती है आपको कैबिन बनाना होगा। तीसरा पॉइंट उठता है दस बाय दस का रूम या फिर उससे ज़्यादा या फिर कम बेसी भी आप कर सकते हैं अपने आवश्यकता अनुसार। साथ ही चौथी पॉइंट उठती है चौबीस आवर जैसे बिजली और पानी की उपलब्धता की भी ज़रूरत हो सकती है। बात करते हैं पाँचवें नंबर पॉइंट, और वो सबसे अच्छी ज़बरदस्त है, वो है मजदूर की ज़रूरत, यानी चौबीस घंटे मजदूर की ज़रूरत हो सकती है। साथियों इतना होने के बाद चलते हैं अपने सेकंड पॉइंट पर, यानी लो लेवल मशरूम फार्म में हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता हो सकती है। तो इसके लिए पहली पॉइंट उठती है आप एक छायादार मोटी परत वाली खोपड़ी या फिर झोपड़ी बना सकते हैं। दूसरी पॉइंट, ये साइज आप अपने अनुसार घटा या फिर बढ़ा सकते हैं। तीसरी पॉइंट, अच्छी क्वालिटी में मशरूम प्राप्त करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देने की भी ज़रूरत होगी, यानी समय समय पर पानी से भी आप काम चला सकते हैं। टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए आप फार्म के ऊपर स्प्रिंकल ड्रिप इरिगेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके लिए आपको एक मोटर की भी आवश्यकता पड़ सकती है। इस फर्म में आप अपने मेहनत के अनुसार प्रॉफिट ले सकते हैं। अब बात करते हैं साथियों, यानी दो पॉइंट जो कि हाई लेवल मशरूम फार्म और लो लेवल मशरूम फार्म की बजट क्या है, यानी कितना में हम हाई लेवल मशरूम फार्म बना सकते हैं, साथ ही लो लेवल मशरूम फार्म को बनाने में कितना खर्च आएगा। यदि आप हाई लेवल मशरूम फार्म बनाते हैं तो एक लाख पचास हज़ार से पाँच लाख तक आपका बजट पड़ सकता है, यानी डेढ़ लाख से पाँच लाख के बीच इस हाई लेवल मशरूम फार्म को आप बना सकते हैं। बात करते हैं लो लेवल मशरूम फार्म को यदि बनाते हैं आप तो तीस हज़ार से पचास हज़ार तक इस फार्म को आप तैयार कर सकते हैं, सब कुछ ले दे के। साथियों इतना होने के बाद हम चलते हैं अगली पॉइंट की ओर, और सबसे अच्छा पॉइंट है और वो है मशरूम फार्म बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए हम गवर्नमेंट से सब्सिडी कैसे प्राप्त कर सकते हैं। विशेष जानकारी मिलती रहेगी स्टेप बाय स्टेप, इसलिए वीडियोस पर आप बने रहे साथियों। यदि एक भी स्टेप को आप मिस कर देते हैं तो कहा गया है कम जानकारी नुकसानदेह होता है, इसलिए विशेष जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो पर साथियों बने रहिए। तो हम बात करते हैं मशरूम फार्म को बनाने के लिए गवर्नमेंट से सब्सिडी कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट के द्वारा मशरूम फार्म बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए तीन प्रकार के लोन या फिर सब्सिडी दिया जाता है। पहला होता है मशरूम उत्पादन इकाई योजना, दूसरा होता है मशरूम स्पॉन इकाई योजना, तीसरा होता है मशरूम कंपोस्ट उत्पादन इकाई योजना। बात करें पहली पॉइंट की यानी मशरूम उत्पादन इकाई योजना की, तो इसकी कुल लागत गवर्नमेंट के द्वारा 20 लाख रुपया आंकी गई है, पर आपको इस योजना के तहत 10 लाख का अनुदान दिया जाता है। चलते हैं दूसरी पॉइंट की तरफ और वह है मशरूम स्पॉन इकाई योजना। तो इसकी कुल लागत गवर्नमेंट के द्वारा 15 लाख रुपया आंकी गई है, पर आपको इस योजना के तहत सात लाख पचास हज़ार रुपया का अनुदान दिया जाता है। बात करते हैं तीसरे पॉइंट मशरूम कंपोस्ट उत्पादन इकाई योजना, तो इसकी कुल लागत गवर्नमेंट के द्वारा 20 लाख रुपया आंकी गई है, पर आपको इस योजना के तहत 10 लाख का अनुदान दिया जाता है। यानी कुल मिलाकर तीनों योजना में देखा जाए तो गवर्नमेंट के द्वारा 50 प्रतिशत तक की सब्सिडी मशरूम फार्मिंग के लिए दिया जाता है साथियों। साथ ही राज्य सरकार के द्वारा भी 25 प्रतिशत तक की सब्सिडी दिया जाता है। यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलाकर पचहत्तर प्रतिशत तक की सब्सिडी मशरूम फार्मिंग के लिए दिया जाता है। इसलिए इस फार्म बिजनेस को आप स्टार्ट बहुत जल्द कर दीजिए, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है साथियों। साथ ही बात करते हैं कि लोन प्राप्त करने के लिए किन किन दस्तावेज की जरूरत पड़ेगी, यानी गवर्नमेंट क्या क्या दस्तावेज आपसे ले सकते हैं। साथ ही बात करेंगे गवर्नमेंट से लोन प्राप्त करने के लिए हमें किन किन दस्तावेज को जमा करना होगा, यानी गवर्नमेंट को कौन कौन से डॉक्यूमेंट हमें देना पड़ेगा। तो पहला डॉक्यूमेंट है आपके पास मशरूम फार्मिंग का प्रशिक्षण प्रमाण पत्र होना चाहिए साथियों। दूसरा डॉक्यूमेंट होता है आप राज्य के अस्थायी निवासी होने चाहिए। तीसरा पॉइंट, आपके पास खुद का जमीन हो, साथ ही उसका करेंट रसीद होना चाहिए। चौथा पॉइंट, यदि आपकी खुद की जमीन नहीं है, किसी लीज की जमीन पर कर रहे हैं तो उसका रेंट एग्रीमेंट आपके पास होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। साथ ही किसान पंजीयन रसीद, आधार कार्ड और आपका एक फोटो, ये सभी डॉक्यूमेंट आपको जमा करना पड़ेगा। साथियों बात करते हैं मशरूम उत्पादन इकाई योजना के तहत यदि आप लोन लेते हैं तो आपके पास चार कट्ठे से पाँच कट्ठे जमीन होना चाहिए। और यदि आप मशरूम स्पॉन इकाई योजना के तहत लोन लेते हैं गवर्नमेंट से तो आपके पास चार कट्ठे से छः कट्ठे जमीन होने चाहिए। और यदि आप मशरूम कंपोस्ट इकाई योजना के तहत गवर्नमेंट से सब्सिडी यानी लोन लेने की कोशिश करें तो आपके पास एक एकड़ की ज़मीन होने चाहिए। साथियों मशरूम फार्म बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए हम आपको तीन तरीके बताएंगे जिस तरीके को आजमा के आप लोन प्राप्त कर सकते हैं गवर्नमेंट से। पहला, आप अपने नज़दीकी बैंक से प्राप्त कर सकते हैं लोन इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। दूसरा, आप नाबार्ड बैंक से इस लोन को प्राप्त कर सकते हैं। और तीसरा, आप अपने जिला उद्यान कार्यालय से इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए लोन प्राप्त कर सकते हैं। साथियों ये तीनों के अलावा एक तरीका और है जिसके तहत आप मशरूम फार्म बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए गवर्नमेंट से लोन प्राप्त कर सकते हैं, और वो है एग्रीकल्चर लोन। शायद आपने सुना होगा एग्रीकल्चर लोन के बारे में, उसके तहत भी आप इस फार्म बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए गवर्नमेंट से लोन प्राप्त कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं उनके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होना ज़रूरी है। तो इसके लिए आपको अपने बिजनेस संबंधित सारे डॉक्यूमेंट लेकर बैंक जाना होगा, बैंक जाकर लोन के फॉर्म को भरना होगा और साथ ही अनुदान वाले कागजात भी दिखाने होंगे। इतना करने के बाद आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। साथ ही जैसे ही आपका फॉर्म अप्रूव्ड हो जाता है तो कुछ ही दिनों के बाद आपका पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो चलिए साथियों, इस पॉइंट पर हमने बात की है कि गवर्नमेंट से हम सब्सिडी लोन कैसे प्राप्त कर सकते हैं इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। तो हम बात करेंगे इस पॉइंट में कि आपका बीज से मशरूम यदि तैयार हो चुका तो हम सेल कैसे करें। साथियों सबसे परेशानी होती है मशरूम को सेल करना। सेलिंग करना सबसे बड़ी नॉलेजेबल चीज़ है साथियों। इसको यदि आप नहीं समझ पा रहे हैं तो मशरूम आपका सेल नहीं होगा, क्योंकि मशरूम ऐसा चीज़ है कि यदि गाँव में इस बिजनेस को आप स्टार्ट करते हैं तो कोई लेगा ही नहीं। एक पॉइंट आपके अंदर भी ये सवाल उठ रहा होगा कि मशरूम तो हम उगा लेंगे लेकिन उसे खरीदेगा कौन। तो इसको खरीदने के लिए आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। यदि नहीं दिमाग लगाते, इस पॉइंट को नहीं सुनते हैं तो शायद आपका मशरूम धरा का धरा रह जाएगा, सड़ जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। इसलिए आपको इस पॉइंट पर विशेष तौर पर जानकारी लेना चाहिए कि मशरूम को हम सेल कैसे कर सकते हैं। यदि सेल नहीं करने आता है तो मशरूम आपका सेल नहीं होगा, एकदम से सड़ जाएगा। तो मशरूम यदि आपका तैयार है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मशरूम को सेल करने से पहले आपको अपने मार्केट को रिसर्च करना पड़ेगा, यानी कि आपके मार्केट में किस तरह के मशरूम सेल किए जा रहे हैं कितना बजट पे, इसका रिसर्च आपको खुद करना पड़ेगा अपने नज़दीकी मार्केट जाने के बाद। इसको रिसर्च करना पड़ेगा साथियों, तभी आपका मशरूम सेल होगा, नहीं तो आपका मशरूम बर्बाद हो जाएगा, आपके पास ही रखा रह जाएगा। दूसरी पॉइंट होती है किसानों का बाजार यानी मंडी, किराना स्टोर, स्वस्थ खाद्य दुकान, hotel, road side vegetable shop इत्यादि जगह पर आप अपना माल पहुंचाकर सेल कर सकते हैं अपने मशरूम को। साथ ही आप अपने मशरूम को ऑनलाइन साइट से मदद से भी आप सेल कर सकते हैं। अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, स्नैपडील हो गया, अलीबाबा हो गया, यहाँ तक इंडिया मार्ट हो गया। अपने मशरूम को क्या कीजिए, सौ ग्राम से लेकर पाँच के जी तक का पैक बनाइए और उसमें जितना भी एफिलिएट साइट है वहाँ पर ही आप सेल कर सकते हैं। और आप सभी इन चीज़ों से अच्छे से वाकिफ़ होंगे क्योंकि आप किसी ना किसी चीज़ का प्रत्येक दिन ऑनलाइन ऑर्डर करते रहते हैं। तो जिस तरह से आप ऑर्डर करते हैं उसी तरह से आपका प्रोडक्ट का भी ऑर्डर आएगा। जिस तरह से प्रोडक्ट का ऑर्डर आता रहेगा उस तरह से आपका बिजनेस डेवलप होता चला जाएगा, आपका मशरूम का डिमांड बहुत ज़्यादा हाई लेवल तक जाएगा, आपका अर्निंग अच्छा खासा होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको कड़ी मेहनत, कड़ी मशक्कत करने की भी जरूरत होगी साथियों। लेकिन साथियों आपको एक चीज़ ध्यान देना है, नोट कर लेना है इस चीज़ को। वो चीज़ ये है, यदि आप मशरूम फार्म बिजनेस स्टार्ट कर लें, आपका मशरूम तैयार हो रहा है, तो आपको एक चीज़ नोटिस करना होगा कि आपके पास एक फ्रिज होना ज़रूरी है साथियों। यदि आपके पास फ्रिज नहीं है तो आपका माल बर्बाद हो जाएगा। कहने का मतलब यदि आपका माल तैयार हुआ नहीं सेल हो रहा है तो उसको फ्रिज में एकत्रित कर दिए, स्टोर करके रख लीजिए, बाद में उसे सेल कर सकते हैं। जिस तरह से ऑर्डर आएगा सेल होने के बाद उसे बेच देना है फिर से। लेकिन आपके पास फ्रिज होना जरूरी है साथियों, फ्रिज आपको लेना ही पड़ेगा यदि इस बिजनेस को स्टार्ट करने की जरूरत करें तो। इसका कलेक्शन आप करते चलिए साथियों। साथियों सबसे ज़बरदस्त पॉइंट की तरफ हम चलने वाले हैं और वो आपके मन में अभी तक गूंज रहा होगा, और वो पॉइंट है इस बिजनेस को स्टार्ट करने में कितना प्रॉफिट और कितना लॉस आता है। इस पॉइंट को यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं, अच्छे से सोच लेते हैं, तो आपके मन में यदि पॉइंट आ रहा है कि बिजनेस स्टार्ट करना है मशरूम फार्म, तो आप अब कभी यदि तो शुरू कर देंगे या फिर नहीं कीजिएगा। इसलिए इस पॉइंट पर अब भी बने रहिए साथियों, क्योंकि जो इस पॉइंट में मैं अभी बताने वाला हूँ शायद आपको सुनना चाहिए, क्योंकि आपके मन में अभी तक ये आ रहा होगा कि मशरूम फार्म हम स्टार्ट कर रहे हैं तो हमें बिजनेस में लॉस होगा या फिर प्रॉफिट होगा। आपके मन में ऐसा भी कोई प्रश्न आ रहा है तो आपको इस पॉइंट पर रुका रहना है साथियों। मैं आपको बताऊँगा कि बिजनेस को स्टार्ट यदि कर रहे हैं तो कितना प्रॉफिट होगा इस बिजनेस को स्टार्ट करने में और कितना लॉस होगा। तो साथियों सबसे पहले यदि बात करें तो मशरूम फार्म यदि करते हैं खेती ना स्टार्ट तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है, ये कभी आपको लॉस नहीं देगा, कभी लॉस नहीं देने वाला, क्योंकि ये ऐसा बिजनेस है एक का तीन देता है। यानी पचास हज़ार आप इस बिजनेस में इन्वेस्ट करते हो तो उसका डेढ़ लाख बन जाएगा, यानी एक का तीन। यदि दस हज़ार इन्वेस्ट कर रहे हो तो तीस हज़ार, तीस हज़ार कर रहे हो तो नब्बे हज़ार, एक का तीन देने वाला ये बिजनेस है। ऐसा बिजनेस आपको कोई भी नहीं मिलने वाला है, ज़बरदस्त बिजनेस है, आपको कभी भी लॉस नहीं होगा। लेकिन लॉस होने का चांस कहाँ बनेगा, जहाँ पर आप तलमला जाइएगा, जहाँ पर आपका माल सेल नहीं होगा, जहाँ पर आपके पास नॉलेज नहीं होगा किस तरह से इसको मेंटेन करना है, कहाँ पर ले जाना है, विपरीत परिस्थितियों में कैसे बचा के रहना है, विपरीत परिस्थितियों में मशरूम को कैसे तैयार कर सकते हैं, विपरीत परिस्थितियों में अपने मार्केट वैल्यू को हम कैसे बढ़ा सकते हैं, विपरीत परिस्थितियों में अपने माल को हम कैसे सेल करें, विपरीत परिस्थितियों में अपने आप को हम कैसे संभाल कर रखें। ये चीज़ यदि आप नहीं कर पाते हैं तो आपका माल बर्बाद हो जाएगा और आप कहीं ना कहीं लॉस की तरफ चले जाइएगा। यानी सीधा सी बात कहें तो मशरूम के फार्म बिजनेस में यदि लॉस हो रहा है तो कहीं ना कहीं उसका जिम्मेवार आप खुद होंगे। वैसे तो कहा जाए तो साथियों किसी भी बिजनेस में प्रॉफिट या फिर लॉस वो खुद का ओनर होता है, लेकिन इस बिजनेस में आपका खुद होगा, क्योंकि मशरूम आपको कभी भी लॉस नहीं देगा। यदि लॉस हो रहा है तो उसमें खुद आप जिम्मेवार होंगे। उसके लिए ज़रूरत है प्रशिक्षण की। यदि आपके पास प्रशिक्षण नहीं है तो विपरीत परिस्थितियों में आप अपने माल को सेल नहीं कर पाइएगा, आप अपने बिजनेस को ग्रोथ लेवल पर नहीं जा सकते हैं। तो उसके लिए प्रशिक्षण लेना है। अब बात उठती है अगली पॉइंट की, प्रशिक्षण की ओर हम चलेंगे लास्ट पॉइंट की ओर, और प्रशिक्षण आखिर हम कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं मशरूम फार्मिंग को स्टार्ट करने के लिए। तो मशरूम फार्मिंग बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए पांच पॉइंट पर बात करेंगे, जहाँ से आप विशेष तौर पर प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। मशरूम फार्म को स्टार्ट आप कैसे कर सकते हैं, पहले पॉइंट पर हम बात करेंगे और वह है सरकार के द्वारा समय समय पर मशरूम फार्मिंग का शिविर लगाया जाता है, जहां से आप मशरूम फार्मिंग का प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। दूसरी पॉइंट होती है साथियों, आप अपने कृषि विज्ञान केंद्र के पास जाइए, कृषि विज्ञान केंद्र से प्राप्त कर सकते हैं मशरूम फार्मिंग के लिए जैसे इसका प्रशिक्षण कैसे प्राप्त कर सकते हैं वो आपको इसके बारे में विशेष जानकारी दे देंगे। तीसरी पॉइंट उठती है कृषि विश्वविद्यालय से आप पता कर सकते हैं मशरूम फार्मिंग के लिए विशेष प्रशिक्षण कैसे प्राप्त करें। कृषि विश्वविद्यालय में इसका प्रशिक्षण दिया जाता है समय समय पर कुछ स्टूडेंट को। इसके लिए कुछ फॉर्म होगा उसे भरना पड़ेगा। फॉर्म भरने के बाद जो पच्चीस तीस चालीस स्टूडेंट को एक साथ जो है सो इसके लिए प्रशिक्षण दिया जाता है। उसके लिए कुछ फी है उसको दिया करना पड़ेगा, उसके बाद इसका प्रशिक्षण आप ले सकते हैं। और पाँचवीं नंबर पर आता है गवर्नमेंट की एक वेबसाइट है I C A R D M R, यानी सोलन की वेबसाइट है, ये गवर्नमेंट की सोलन वेबसाइट है, जहां पर आप विजिट करके इसके बारे में विशेष जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। साथियों इन पांच तरीकों को फॉलो करके आप मशरूम फार्मिंग का प्रशिक्षण आप प्राप्त कर सकते हैं। तो मैंने विशेष तौर से विशेष जानकारी दिया हूं इस वीडियो में किस तरह से मशरूम को सेल कर सकते हैं, बना सकते हैं, बीज का बिजाई कैसे कर सकते हैं। विशेष तौर पर स्टेप बाय स्टेप मैंने फॉलो करके इस वीडियो पर बताया हूँ किस तरह से मशरूम फार्मिंग के लिए उत्पादन ले सकते हैं, अच्छा खासा बिजनेस अपना आय को बढ़ा सकते हैं। साथियों मुझे उम्मीद है साथियों वीडियो पर अभी तक आप बने हुए होंगे। यदि हाँ तो कमेंट सेक्शन में अपना राय जरूर लिखिएगा। यदि अभी तक वीडियो पर बने हुए तो लाइक करना ना भूलिएगा। मुझे उम्मीद है साथियों इस वीडियो को देखने के बाद आपके अंदर कुछ उत्साह यदि जाग गई है तो इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा, क्योंकि साथियों हमारे देश में बेरोजगार की कमी नहीं है। इस वीडियो को शेयर करने के बाद उनके अंदर भी कुछ चाह बढ़ जाएगी कुछ करने की, इसलिए इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए उन बेरोजगारों के पास जो कुछ काम करने के लिए सोच रहे हैं, जो कुछ बिजनेस स्टार्ट करने के लिए सोच रहे हैं, क्योंकि हमारे देश में बेरोजगार की कमी नहीं है, इसलिए इस वीडियो को आप शेयर जरूर कीजिएगा। साथियों आपसे रिक्वेस्ट है। साथियों इस तरह से मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत तरह के बिजनेस आइडिया वीडियो अपलोड किया हूँ, उसे भी जाकर आप वॉच कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए देहाती ब्लॉग यूट्यूब चैनल। धन्यवाद साथियों।